भारत की सरहद के अंतिम छोर पर बसे गाँवों में सतरंगी धागों का हुनर बसता है और यही हुनर इन लोगों को न केवल रोजगार का आधार प्रदान करता है, साथ ही इन्हें भीड़ से अलग पहचान भी देता है। बरसों से बड़े बुजुर्ग इस हाथों की दस्तकारी से जुड़े हुए हैं। अब इस काम से युवा भी जुड़ रहे हैं, लेकिन युवाओं को राज्य से बहुत सारी उम्मीदें हैं। वो भी क्यों नहीं, क्योंकि जिस सुई धागे ने उनके बड़े बुजुर्गों को पहचान दी है, वह आमदनी का आधार बने तो बात बने। सीमावर्ती धनाऊ की हेमलता परियार बताती है कि वह स्नातक की पढ़ाई कर चुकी हैं और अब दस्तकारी के काम से जुड़ी हुई है। रंग बिरंगे धागों से वह साड़ी, शॉल, लहंगा, चोली, दुपट्टे, कुर्ता व कुर्ती के साथ साथ एक दर्जन से ज़्यादा उत्पाद बनाते हैं।
ये तो उन्नीस सौ पचासी से ही काम कर रहे हैं हम। ये हमारे परिवार के पुरखों से करते ही आ रहे हैं ये काम और हम इसे बढ़ाना चाहते हैं आज। हम हम कुशन कवर बनाते हैं और दुपट्टे, शॉल और कई प्रकार के ऐसे बनाते हैं, लेटर होल्डर, लहंगा, कुर्ता, चोली सब, छाते सब बनाते हैं। सरकार से हमें अपील है कि वो ऐसे ही रोज़गार बढ़ाए और हमारे आसपास महिलाएँ हैं जो वो भी इससे जुड़ें और वो भी आगे बढ़ें, उनको भी आत्मनिर्भर बनाएँ।
हमारे गाँव में पहले से लड़कियाँ काम नहीं करती थी, बड़े पापा और पापा जी और ये काम करते थे सब, और बच्चे इसमें ज़्यादा भाई इंटरेस्ट ले नहीं रहे, तब हम चाहते हैं कि हम इसमें इस काम को आगे बढ़ाएँ। मेहनत हाथ का काम है, सब सुई धागे से करना पड़ता है, मेहनत लगती है, टाइम भी ज़्यादा लगता है और प्राइस तो ठीक ठाक मिलता है। हाँ, ऐसे संस्थान लगाए पंद्रह बीस दिन की ऐसे ट्रेनिंग लगाए जिससे और बच्चियाँ और बच्चे शिक्षित हो और इस काम को पहचान मिले।
कुछ कपड़ों को बाजार से खरीदकर उस पर महीन कारीगरी करते हैं तो कई उत्पाद उनके घरेलू है। सरकार मेहनत जितना दाम दिलाए तो काम को आगे बढ़ा सकते हैं। अगर सरकार ग्रामीण स्तर पर अलग अलग प्रशिक्षण शिविर लगाए और सीधे दस्तकारों से उत्पाद खरीदे तो हाथों के हुनर को और ज़्यादा सम्बल मिल सकता है। सीमावती धनाऊ गाँव की खेमी देवी के हस्तशिल्प कला से अमेरिका राष्ट्रपति बिल क्लिंटन भी प्रभावित हुए थे और उन्हें बुलावा भी भेजा था। ऐसा नहीं है कि महज हाथ का हुनर सरहदी बाड़मेर तक ही सीमित है, बल्कि देश विदेश में भी यह अपनी अलग पहचान बना चुका है। सरहदी बाड़मेर में सरहदी गाँवों के गलियारों में बसे हुनर को युवा अपने हाथों में लेकर आगे बढ़ाना चाहते हैं।
कुशन कवर है, बेडशीट है, लेटर बुक है, दुपट्टा है। पैसा तो मिलते ही कोता नहीं, हमें कोशिश करा मिलसी तो ठीक है। पंद्रह दिन लगे रहा, दस दिन लगे रहा, जेड़ो कुशन है, जेड़ो कम हो अलग से बना रहे।
क्या?
कोई बना सा दुपट्टो है, कोई कुशन है, कवर सोल है।
तैयारी पूरी है?
हाँ, पूरी तैयारी है।